हाथरस कांड के बाद से ही बाबा सूरजपाल फरार है और इस बीच News18 की टीम बाबा सूरजपाल के ससुराल पहुंची। बाबा सूरजपाल के ससुराल एटा जिले के गुहटिया इलाके में है, जहां बाबा के साले मेवाराम ने दावा किया कि हाथरस हादसे में बाबा सूरजपाल का कोई कसूर नहीं है। वो हादसे के 35 मिनट पहले ही निकल गए थे। बाबा के चमत्कार पर मेवाराम ने कहा है कि जल से फायदा होता है, लोग लेकर जाते हैं, उसे पीते हैं, इसलिए लोग उनके वहां पर आते हैं। इसके साथ ही उन्होंने यह भी दावा किया कि बाबा और उनकी पत्नी प्रेमवती दोनों को बीपी और शुगर की समस्या। उन्होंने यह भी दावा किया कि सत्संग में शामिल सभी महिला सेवादारों को बाबा सूरजपाल अपनी बहन मानते हैं।
News18 इंडिया पहुंचा है बाबा के ससुराल में और हमारे साथ इस वक्त मेवाराम हैं जो काफ़ी बुजुर्ग भी हैं और प्रेमवती जो बाबा सूरजपाल की पत्नी हैं उनके भाई हैं। उनसे ही पूछते हैं कि आखिर ये कब से वहाँ पर बैठी हैं और आप लोग कितने भाई बहन, पहले ये बताएं।
तीन बहन भाई, दो बहनें हैं और हम अकेले हम अपन भाई हैं।
अच्छा, बड़ा कौन है इनमें?
हम ही बड़े।
और प्रेमवती?
प्रेमवती बीच वाली, हम, हम तो छोटी।
प्रेमवती को आज माताश्री कहा जाता है, जो आपकी बहन है, और वो मंच पर बैठी रहती हैं बाबा जी के साथ।
हाँ, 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 हाँ,
आपने देखे होंगे कई सत्संग में।
हाँ।
आप जाते सत्संग वगैरह में उनके?
बहुत कम जा-, जाते हैं, बहुत कम जाते हैं।
अच्छा,
खेती बाड़ी देखने मानो अकेले हम देखने में बच्चा था भाई तैयार खेती बाड़ी करने, करने के लिए।
कई तरह की चमत्कारिक बातों के दावे करते हैं वो लोग,
चमत्कारी देखो साहब, ऐसा है चमत्कारी है तो बे-, कोई आदमी बता देता कि चमत्कारी हम में यह है, फलानी सिद्धि है, हम पे कोई, कोई नहीं बताता है।
लेकिन वो तो बोलते हैं।
नहीं, यह तो गलत बात है। यह तो
उनके वहाँ हैंडपंप से पानी निकलता है, जल जो निकलता है वो कैंसर ठीक कर देता है।
हाँ, ना, ना, वो तो ऐसा है, जल से सब, ए, फायदा है, तो जल से जो फायदा है लेके जाते पीते फायदा तो लाखों भीड़ चलती है।
अच्छा,
हाँ।
इसलिए आते हैं लोग वहाँ पर।
हाँ।
तो आपको भी कोई चमत्कार ऐसा दिखाई दिया कभी उनका?
हम ना सब देखो ना भारो ना, हम तो खाली सत्संग ज़्यादा चमत्कारी, चमत्कारी किसी को आजकल कोई किसी संत है या किसी भक्त है कोई बता अपने पता नहीं है, नहीं बताएगा।
अच्छा,
अब कोई बता दे बता दे हम
तो आप भी नहीं मानते कि उनके पास चमत्कार ऐसी कोई शक्ति है?
ना। हम चमत्कारी ना आए तो ये इतनी भीड़ क्यों होती है?
अच्छा,
चमत्कारी ना आए तो भीड़ क्यों होती है?
उनकी कई शादियां हैं।
नहीं साहब, ये झूठ, ये विपक्ष वाले ये झूठ बदनाम करते हैं। एक ही शादी भाई, ये सो मेरी बहन की प्रेमवती की शादी, दूसरी कोई शादी ही नहीं हुई है।
अच्छा,
हाँ, ये झूठ बोल रहे हैं सब।
कसूरवार किसे मानते हैं? बाबा जी को लोग दोष दे रहे हैं।
न, बाबा जी को दोष गलत देते हैं, बाबा जी का कोई फायदा नहीं उसमें। बाबा जी तो प-, ए, तीस पैंतीस मिनट पहले चले आए थे।